नमस्कार, स्वागत है आपका Dream Talents की एजुकेशनल वीडियोस में। हम रिवर सीरीज में आज सतलुज रिवर के बारे में पढ़ेंगे। सतलुज रिवर कहते हैं जब हिमालयाज भी नहीं बने थे तब से ये रिवर यहाँ पे है। इसके बहुत सारे एविडेंस हैं। हिमालयस कब फॉर्म हुए थे? हिमालयाज टेक्टोनिक एक्टिविटी, यानी कि द्वीप जब एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हुए, जब अफ्रीका से इंडिया अलग हुआ और एशिया की तरफ मूव होने लगा, हिमालयाज की फॉर्मेशन हुई इन दोनों द्वीपों के टकराने से। सतलुज रिवर ने अपना रास्ता नहीं बदला और हिमालयाज को चीरती हुई इसने अपना रास्ता बना के हिमाचल में ये एंटर कर गई। कहते हैं ये एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी थी लेजेंडरी सरस्वती रिवर की, परंतु इस टेक्टोनिक एक्टिविटी की वजह से ये जो है साउथ ईस्ट डायरेक्शन से साउथ वेस्ट में बही और जिसकी वजह से सरस्वती नदी सूख गई। आज हम बात करेंगे सतलुज रिवर के बारे में डिटेल में। सतलुज के दो और पौराणिक नाम हैं, सतुद्री जो एक वैदिक नाम है और सताद्रु ये एक संस्कृत नाम है। ये ना सिर्फ हिमाचल की लॉन्गेस्ट रिवर है बल्कि पंजाब की five famous five famous rivers में से भी ये लॉन्गेस्ट रिवर है। इसकी शुरुआत होती है कैलाश की सदर्न स्लोप से मानसरोवर लेक के नजदीक रक्स लेक के पास जो कि तिब्बत में है। ये शिपकिला पास से एंटर करती है हिमाचल प्रदेश, फिर किन्नौर, शिमला, कुल्लू, मंडी, सोलन और बिलासपुर। तिब्बत में इसे लांगचन कबाब भी कहा जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सतलुज रिवर के बारे में नोट करने वाले। सबसे पहले तो इसे तिब्बत में लोंगचन कबाब के नाम से जाना जाता है। ग्रीक्स ने इसे नाम दिया था हाइसीड्रस। इसे दो और नाम मुक्सांग और जुंगरी के नाम से भी जाना जाता है। हिमाचल प्रदेश की ये लार्जेस्ट रिवर है और हिमाचल में ये एंटर करती है शिपकिला पास जो कि किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। फिर ये शिमला, कुल्लू, मंडी, सोलन, बिलासपुर से होती हुई पंजाब एंटर करती है और फाइनली पाकिस्तान पहुंच जाती है। कुछ प्रोमिनेंट प्लेसेस है इसकी बैंक्स पे, यानी कि इसके किनारे पे, जो है नांगिया, कल्पा, रामपुर, तत्तापानी, सुनी और बिलासपुर। स्पीति रिवर लाहौल एंड स्पीति में सतलुज से मिल जाती है और फिर ये दोनों रिवर्स यानी कि सतलुज रिवर एंटर करती है शिमला डिस्ट्रिक्ट चहुरा में, मंडी मंडी डिस्ट्रिक्ट फिरनू में और बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट कसौल में। भाखड़ा विलेज से ये हिमाचल छोड़ के पंजाब में एंटर करती है। इसे येलो या रेड रिवर के नाम से भी जाना जाता है। ये इंडस रिवर सिस्टम की ईस्टर्न एक्सट्रीम ट्रिब्यूटरी भी है और इसकी एक अलग इंपॉर्टेंस है। पंजाब स्टेट में रोपर वेटलैंड, वेटलैंड हमारे देश के लिए बहुत ही, हमारे जो इकोसिस्टम है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। तो रोपर वेटलैंड जो है वो सतलुज रिवर के बेसिन में स्थित है और एविडेंस सजेस्ट करते हैं कि इंडस वैली सिविलाइजेशन यहीं पे फ्लरिश हुई थी।
एक बहुत इंपॉर्टेंट डैम है भाखड़ा डैम, जो हाईएस्ट ग्रेविटेशनल डैम है, वो यहाँ पे बिल्ट है। भाखड़ा डैम जो कि वर्ल्ड का हाईएस्ट ग्रेविटी डैम है, सतलुज रिवर पे कंस्ट्रक्ट किया गया है। ये हिमाचल प्रदेश और पंजाब के बॉर्डर पर स्थित नंगल सिटी पर मौजूद है। इसका इंटेंशन है कि इरिगेशन और हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाए लोगों को। सतलुज को कभी-कभी रेड रिवर के भी नाम से जाना जाता है और इंडस रिवर की ये ईस्टर्न मोस्ट ट्रिब्यूटरी है। इसका सोर्स जो है रक्षताल लेक में है, जो कि तिब्बत में मौजूद है। सतलुज फिर पाकिस्तान पंजाब में कंटिन्यू करती है और चिनाब रिवर से ये उंच में मिल जाती है। सतलुज की कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है इसकी स्पीति रिवर। स्पीति रिवर की शुरुआत होती है कुंजुम रेंज से। ये स्पीति रिवर स्पीति वैली में फ्लो करती है और सतलुज में मिल जाती है नामगिया नाम एक जगह में, जो कि किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। सेकंड ट्रिब्यूटरी है बसपा रिवर, जो कि बसपा हिल्स किन्नौर में ओरिजिनेट होती है और करचम नाम की एक जगह है कल्पा में, वहां सतलुज से मिल जाती है। तीसरी है नोगली खड, ये रामपुर शहर में सतलुज से मिलती है और फिर मंडी डिस्ट्रिक्ट फिरनू विलेज में एंटर हो जाती हैं। पंजाब यानी कि पंच पांच अब पानी। पंजाब की पांच रिवर्स हैं सतलुज, ब्यास, रावी, चिनाब और झेलम। सतलुज लॉन्गेस्ट रिवर है पंजाब की, ना केवल हिमाचल की बल्कि पंजाब की भी लॉन्गेस्ट रिवर है ये। एक समझौता हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जिसे इंडस वाटर ट्रीटी कहते हैं। इसमें जो इंडस रिवर का पानी है वो इस ट्रीटी के अंदर बांटा गया है और सतलुज रिवर के पानी का इस्तेमाल भी इसी ट्रीटी के नक्शे कदम पे होता है। मोस्टली इसका पानी जो है इरिगेशन कैनाल्स में, जैसे कि Sirhind canal, Bhakra main line और राजस्थान कैनाल में यूटिलाइज होता है भारत में।